मैं रिएक्शन जान चुका हूं। रिएक्शन क्या थी? सिंपल जिंक टू पॉजिटिव सॉलिड है। ये अपने आप में ये तो जानते होंगे ना भैया, ये मेटल है, सेवंथ एट्थ नाइन्थ में पढ़ा दिया जाता है, ये मेटल है जिंक, ठीक है ना। लेकिन अब ये जेड एन टू पॉजिटिव जो है ना, ये मेटल नहीं है, ये मेटल का क्या है? आयन है। ये क्या है? मेटल का आयन है, ये मेटल नहीं है रे, जिसको मैं यहां पे किसी तरह डिफाइन करता हूं। अब ये जेड एन टू पॉजिटिव जो है वो एक्वस फॉर्म में है, और ये कौन है भैया? अब की बार यहां पे क्या है? इलेक्ट्रोलाइट है, या मेटल का आयन है, मेटल नहीं है। मेटल कौन है रे? जिंक सॉलिड है। सारे कॉन्सेप्ट यहां पर अभी सिखा के जाऊंगा बहुत अच्छे तरीके से, सुनना मेरी बात। तो रिएक्शन क्या समझ में आई? रिएक्शन ये समझ में आई कि जिंक टू पॉजिटिव दो इलेक्ट्रॉन खाता है और किस में जाता है भैया? जिंक सॉलिड में जाता है। बोलो भाई, बात समझ में आई या नहीं आई? और अगर ये खाता है तो यहां पे हो क्या रहा है? सीधी सी बात है, मैंने कैथोड की रिप्रेजेंटेशन याद कर, मेरा रिप्रेजेंटेशन का तरीका। अभी टफ तो मैंने कुछ पूछा नहीं, सब सवाल आऊंगा तब बताऊंगा वो तो। यहां पे देख कौन होता था? एनोड। यहां पे कौन है? ब्रिज। यहां पे कौन है? कैथोड। इतने से मुझे कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि मैं किसको पढ़ रहा हूं? सिर्फ only half cell, only cathode की मैंने अभी चर्चा करी है। तो इसका रिप्रेजेंटेशन क्या होगा रे? सिंपल जिंक टू पॉजिटिव होता था कैथोड पे और जिंक होगा, ये इसका क्या हो जाएगा? सेल रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा। बोलो भाई, बात समझ में आई या नहीं आई? अगर ये बात समझ में आ गई है तो ये भैया कौन सा आपको मैंने पढ़ा दिया है? कैथोड हाफ सेल। किसका? Metal metal ion half cell का कैथोड हाफ सेल पढ़ा दिया है। एनोड आप खुद से करेंगे, ये बिल्कुल जस्ट अपोजिट है। मैं चाहता हूं कि आप खुद से उसे करना सीखें। बाकी मैं रिप्रेजेंटेशन तो मैं बता देता हूं सिंपल, मुझे तो एक मिनट लगेगी लिखने में। क्या है भैया रिप्रेजेंटेशन एनोड की? सिंपल सी बात है, जिंक जो होगा सॉलिड फॉर्म में होगा, किसमें जा रहा होगा? जेड एन टू पॉजिटिव में जा रहा होगा। ये क्या होगा? सिंपल एनोड की कहानी हो जाएगी। लेकिन खुद से एक बार सीखें, ट्राई करें, सिंपल है, कुछ नहीं है जी, ठीक है भाई। तो सिंपल सी कहानी थी किसकी? Metal metal ion half cell की, ठीक है। अभी इसमें एक पॉइंट मैंने छोड़ दिया है चौथा, जिसका नाम है नरस्ट। मैं चाहता हूं कि नरस्ट में सारे हाफ सेल पढ़ा दूं, उसके बाद अप्लाई करना सीखेंगे, ठीक है ना, उसके बाद अप्लाई करना सीखें। और उसी में मैं थर्मोडायनेमिक के जो डाटाज हैं उनके ऊपर कैसे क्वेश्चंस बनते हैं नरस्ट को लेकर, मैं एक साथ पढ़ाऊंगा, ठीक है रे। तो ये सिंपल सी पहली कहानी समझ में आ चुकी है क्या आपको? नोट कर सकते हैं आप।